जय जिनेन्द्र। आज हम सभी जैन भाई बहन अपने श्री सम्मेद शिखर जी, श्री पारसनाथ को बचाने के लिए एकजुट होके एक साथ एक स्वर में केंद्र सरकार और राज्य सरकार से प्रार्थना कर रहे हैं। ये विवाद है क्या? मेरे और भी भाई बहन जो डिफरेंट रिलीजन से हैं उनको मैं बताना चाहता हूं कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने श्री सम्मेद शिखर जी को टूरिस्ट प्लेस अनाउंस किया, नोटिफाई किया 2019 में, पर्यटन स्थल। अब आज हो क्या रहा है हमारे इस श्री सम्मेद शिखर जी पारसनाथ तीर्थ स्थान पे लोग आए दिन जूते चप्पल पहन के चढ़ते हैं, मांस मदिरा का पान हो रहा है, सिगरेट और गुटखा खा के गुटखा का थूक वहां डालते हैं, पिकनिक मनाई जा रही है हमारे मंदिर पे, हमारे मंदिर स्थान पे। श्री सम्मेद शिखर जी जहां पे हमारे 20 तीर्थंकर आउट ऑफ 24 तीर्थंकर मोक्ष गए हैं। आप बताइए, अगर ये हमारा धर्म है, हमारी धर्मस्थली है, क्या हम ये सब अलाउ कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ये हमारा दर्द है जिसको हम आज सबके सामने रख रहे हैं। आपको समझना होगा हम सेव सम्मेद शिखर जी क्यों कह रहे हैं, बचाओ श्री सम्मेद शिखर जी को क्यों कह रहे हैं। ये धर्मस्थली है, सर्वोपरि धर्मस्थली है हमारे जैन धर्म के लिए, चाहे वो दिगंबर हो चाहे वो श्वेतांबर हो। मेरी हाथ जोड़ के केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों से निवेदन है, हमारे प्रधानमंत्री श्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी, चीफ मिनिस्टर आदरणीय सोरेन जी और मंत्रिमंडल के जितने भी हमारे मंत्री हैं, एमएलए हैं, उनसे हमारा निवेदन है, आप हमारी प्रार्थना को सुने। हमारे कितने जैन भाई बहन पूरे देश से और देश के बाहर कई लोग आमरण अनशन पे बैठे हुए हैं। ऋषभ विहार दिल्ली में संजय जी और रुचि जी लास्ट 5 दिन से बिना अन्न और जल ग्रहण करे हुए बैठे हुए हैं, जबकि ये वाला विवाद, ये मुद्दा लोकसभा में भी कई एमएलए, कई एमपी के जरिए उठाया गया और इंडिकेशन भी मिल रहे हैं कि गवर्नमेंट हमारी बात सुन रही है, लेकिन आपको हमें बताना पड़ेगा कि यह हमारा तीर्थ स्थान है, ये टूरिस्ट प्लेस नहीं है, ये पर्यटन स्थल नहीं है, ये रिलीजियस पिलग्रिमेज प्लेस है जहाँ पे धर्म की रक्षा होनी है। अहिंसा परमो धर्म। कोई भी हमारे मंदिर में जूते चप्पल पहन के आ जाए, मांस मदिरा का पान करे, वहाँ थूके, वहाँ पिकनिक मनाए। क्या हम सब, मैं कहता हूँ आप जैन हैं या अजैन हैं, क्या आप इसे अलाउ करेंगे? नहीं करेंगे। मैं आपकी भी, भी आवाज़, जो मेरे भाई बहन डिफरेंट रिलीजन से हैं, मेरी रिक्वेस्ट उनसे भी है, आप भी हमारी आवाज़ बने। और हम जैन, चाहे दिगंबर हो चाहे श्वेतांबर हो, चाहे ये सम्मेद शिखर जी का मामला हो या पालीताना का हो, हमको मिलके एक साथ एकजुट एक स्वर में अपने धर्मस्थली को बचाना है, सर्वोपरि धर्मस्थली को बचाना है। और मैं अपने सभी साथी जो इसको वीडियो को देख रहे हैं, जो डिफरेंट धर्म से, आप मेरी बात से सहमत होंगे कि धर्म सर्वोपरि है। आइए आप भी हमारी हेल्प कीजिए, हमारी बात रखिए उन मंत्रिमंडल के पास, चाहे वो केंद्र से हो या राज्य से हो, झारखंड राज्य से, कि यही जो पवित्र धर्म स्थल है श्री सम्मेद शिखर जी पारसनाथ, इसको धार्मिक प्लेस घोषित किया जाए, पिलग्रिमेज प्लेस घोषित किया जाए। इसकी शुद्धता को, ये जो सर्वोपरि है, इसको बनाए रखा जाए। ये पिकनिक स्पॉट नहीं बन सकता, ये टूरिस्ट स्पेस नहीं बनाया जा सकता। मैं हाथ जोड़ के केंद्र सरकार और राज्य सरकार से प्रार्थना करता हूँ, सभी मंत्रिमंडल, लोकल एमएलए, प्लीज हमारी आवाज़ सुने और जो मेरे साथी आमरण अनशन पे बैठे हैं उनको बचाने के लिए प्लीज आप जल्द से जल्द इसको अनाउंस करें। ये सब हम सबके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। इस वीडियो के जरिए मैं अपने सभी जैन भाई बहनों से, चाहे वो दिगंबर हों श्वेतांबर हों, आइए हम सब एक साथ एक स्वर में शांतिप्रिय ढंग से, हम कोई ऐसी चीज नहीं करेंगे जिससे ये मैटर पॉलिटिसाइज हो। हमें नहीं जाना पॉलिटिक्स में, हमें अपनी बात रखनी है और करबद्ध निवेदन करना है। आइए हम सब श्री सम्मेद शिखर जी को, श्री पारसनाथ को एक धार्मिक स्थान बनाएं। आशा है मेरी बात आदरणीय प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी के पास पहुंचेगी और वो जल्द से जल्द इस मैटर पे कुछ ना कुछ नोटिफाई करने के लिए अनाउंस करेंगे। And that is the way we all can come together. आइए हम सब मिलके अपने श्री सम्मेद शिखर जी को बचाएं। जय जिनेन्द्र।